Hello students, welcome to Agri Master. C G P A T की counselling का आपका मेरिट लिस्ट वाला पार्ट भी अब कंप्लीट हो चुका है। इस समय आपके स्क्रीन पर प्रथम चरण की counseling का पूरा डेट शीट आ रहा है ताकि आपको कोई कन्फ्यूजन ना रह जाए। इसमें आप देख सकते हैं कि दो स्टेप आपके कंप्लीट हो चुके हैं, यानी कि प्राइमरी सूची के आधार पर provisional seat का आवंटन आपका हो चुका है। अब तीसरा स्टेप है आपका दस्तावेज परीक्षण हेतु कृषि महाविद्यालय में उपस्थित होना, यानी कि IGKV रायपुर में आपको जाना होगा। इस तरह से इसमें लिखा हुआ आ रहा है। इसके लिए आपको डेट दी गई है एक दिसंबर से चार दिसंबर। तीसरा स्टेप को आप समझिए, यही है आपका DVC, यानी कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का प्रोसेस एक दिसंबर से चार दिसंबर के बीच आठ बजे से साढ़े पाँच बजे तक रोज़ किया जा सकेगा, यानी कि एक दिसंबर से चार दिसंबर तक IGKV में आपको जाना है DVC के लिए। ये आपका तीसरा स्टेप हो गया। इसके बाद चौथा स्टेप क्या है, आवंटित provisional seat को सुरक्षित कराने हेतु ऑनलाइन फीस जमा करना। आपका जब DVC भी कंप्लीट हो जाएगा तो आपको ऑनलाइन फीस जमा करनी होगी। उसके लिए भी आपको कौन सा समय दिया गया है, एक दिसंबर 2021 से पाँच दिसंबर 2021 तक, वो भी रात्रि बारह बजे तक। इसके बाद पांचवा स्टेप, सीट आवंटन के पश्चात यदि किसी अभ्यर्थी किसी कारण से सीट सुरक्षित नहीं कर पाता है और आगामी चरण की counseling में भाग लेना चाहता है तो इस हेतु ऑनलाइन counseling में आवेदन करना होगा। यानी कि आपको अगर सीट नहीं मिल पाती है किसी भी वजह से, जो फर्स्ट counseling में मिली हुई है वो आपको नहीं मिल पाती है और आप नेक्स्ट राउंड में फिर से चाहते हैं कि आप counseling कराएं, आपका मेरिट लिस्ट में नाम आए, तो भी आपको एक दिसंबर से छः दिसंबर के बीच दोबारा से आवेदन करना होगा। अगर सीट मिल जाती है, DVC करा लेते हैं और फीस जमा कर लेते हैं, तब आपकी सीट सुरक्षित मानी जाएगी। इसके पश्चात फिर से आपका छठवां स्टेप, यदि सीट सुरक्षित करने के पश्चात मान लीजिए आपको सीट वो पसंद नहीं आती है, आपको कॉलेज पसंद नहीं आया, आपने DVC करवाया, फीस जमा की, लेकिन वो सीट आपको पसंद नहीं है, आप दूसरा कॉलेज चाहते हैं, तो आपको सीट निरस्त कराने के लिए एक दिसंबर से छः दिसंबर तक आवेदन करना होगा। इससे क्या होगा, आपको जो कॉलेज मिला हुआ है वो सीट आपको निरस्त कर दी जाएगी। इसके बाद सातवां स्टेप में ऑटो अपग्रेडेशन होता है और वर्ग कन्वर्जन होता है। उस उसके बाद आवंटन होता है और जो सीटें रिक्त रह जाती हैं सातवें स्टेप में, उनकी जानकारी आपको नौ दिसंबर को मिल जाएगी। तो इस प्रकार से आपके सात स्टेप मैंने पहले भी बताए हुए हैं कि क्या-क्या होते हैं और ये सातों स्टेप के डेट शीट आपके सामने स्क्रीन पर आ रहे हैं। कोशिश कीजिए कि आपसे कोई भी स्टेप मिस ना हो, ताकि आप अपने मनपसंद कॉलेज में जाकर के एडमिशन ले सकें और आपको सीट में एडमिशन लेने में कोई दिक्कत ना आए।
और अधिक जानकारी के लिए।
डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से Telegram group ज्वाइन कर लीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके रख लीजिए, ताकि cg pat से जुड़ी हुई जैसे ही कोई भी अपडेट आए तो आपको तुरंत पता चल सके।